ITHAS KE PANNO से इस कार्यक्रम का आधार संकलन है। विश्वसनीयता के लिए संदर्भ ग्रंथ का संपर्क करें। नमस्कार, आइए स्वागत है आपका लोकप्रिय कार्यक्रम ITHAS KE PANNO में। आए, देखें, सुने, सोचे, समझे और मनन करें क्या कुछ हुआ आज के दिन ITHAS KE PANNO में, क्योंकि आप तो जानते ही हैं इतिहास हमेशा अपने आप को दोहराता है। दिनांक 9 नवंबर। 9 नवंबर सन 1867 में महात्मा गांधी के आध्यात्मिक गुरु श्रीमद रामचंद्र इनका जन्म हुआ। सन 2011 में बायोकेमिस्ट हरगोविंद लाल खुराना इनका निधन हुआ। सन उन्नीस सौ बासठ में स्त्री शिक्षण के जनक धोंडो केशव कर्वे इनका निधन हुआ। सन 2005 में के आर नारायण इनका निधन हुआ, ये पूर्व राष्ट्रपति थे। सन 1968 में अभिनेत्री नीलम कोठारी इनका जन्म हुआ। सन 1925 में दादा साहेब खापर्डे की काउंसिल ऑफ वराड पर नियुक्ति हुई। सन 1920 में महात्मा गांधी इनका अमरावती आगमन हुआ और गणेश थिएटर यानी आज के प्रभात टॉकीज में और हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल में सभा हुई। सन 1947 में आज ही के दिन सौराष्ट्र का जूनागढ़ राज्य भारत में विलीनीकरण हुआ। सन 1988 में मुंबई भारत पेट्रोलियम में आग लगने में 12 लोग मृत्यु हुए। सन 1877 में सारे जहां से अच्छा के लेखक कवि मोहम्मद इकबाल इनका जन्म हुआ। सन 1967 में अभिनेता बाबूराव पेंढारकर इनका निधन हुआ। सन 1977 में संगीतकार, दिग्दर्शक और कमेंटेटर केशवराव भोले इनका निधन हुआ। सन 1271 में संत नामदेव महाराज इनका जन्म हुआ। सन 1937 में जापानी सैनिकों का संघाई पर कब्जा हुआ। सन 1963 में जापान की कोयला खदान में विस्फोट होने पर चार सौ बावन लोग मरे और 500 लोग घायल हुए। सन 1971 में चीन का प्रतिनिधि मंडल पहली बार राष्ट्रसंघ सम्मेलन में शामिल हुआ। सन 2000 में देश के 27वें राज्य उत्तरांचल इसका जन्म हुआ। सन 1982 में अफगानिस्तान सुरंग स्फोट में 171 रशियन सैनिक मरे। सन 1963 में संगीतकार गुलाम हैदर इनका निधन हुआ। सन 1967 में नटवर्य बाबूराव पेंढारकर इनका निधन हुआ।